मैं डॉक्टर वेज चेतुविदी, मैं गंगराम हॉस्पिटल में हूँ, विमिटॉल्डिस्ट, मैं आर्मी से रेटार्ड लेट्रिंग जेल्म और मैं ये बोलना चाहता हूँ कि पिछले एक सब्ताहस से काफी लोग हमारे पास आते रहते हैं बैट के लिए और हम भी निराश होते हैं क्योंकि बैट नहीं होता और वो लोग भी निराश होते हैं तो यदि आपको बैट ना मिले तो क्या किया जाए, इसका नाम मैंने रखा है होम हस्पिलाइशन means ideal situation तो है कि आप यदि आपको ज़्यादा बीमारी है तो आप हस्पिल में बिठ हो बर हस्पिल में बैट ना मिले तो क्या किया जाए, इसको बोलते है होम हस्पिलाइशन इसके लिए आप क्या करें, देखिए mild disease है तो आपको कहीं जाने की ज़रूद नहीं, घर में रहिए 6-7 दिन में ठीक हो जाएंगे, बर यद आपको बीमारी ज़्यादा है और आपको ऑक्सियन लेवल जब कम होने लगता है तब आपको हस्पिल की ज़रूद पढ़ती है, तो आपके बास पल्स ऑक्सिमीटर होना चाहिए, यद आपका ऑक्सियन सेचुरेशन 94 के उपर है तो कुछ करने की ज़रूद नहीं है, 94 से नीची जाता है तो आपको थोड़ा चिंता का विशे होता है, तो आप क्या कीजिए कि आप एक चीज प्रैक्टिस कीजिए कि पेट के बल लेटने को, जिसको कि हम बोलते हैं प्रोन पोजीशन, नॉर्मली हम पीट के बल लेटते हैं, इसमें पेट के बल लेटिए और दो दो गंटे लेटिए और दो तीन बार दिन में करिए तो आपका उक्सियन लेवल बढ़ जाएगा, क्योंकि जब आप पेट के बल लेटते हैं, तो आपका लंग एक्सपैंड होता है, दूसरा चीज है, जब इससे ठीक नहीं हो रहा है, तो आप घर में ही ऑक्सियन सिलेंडर या ऑक्सियन कंसेंट्रेटर ले लीजिए, दोनों में क्या अंतर होता है कि ऑक्सियन सिलेंडर को बार बार रिफिल करना पड़ता है, ऑक्सियन कंसेंट्रेटर अटमोस्फियर से ऑक्सियन लेता है, थोड़ा महगा होता है, बड़ द दोनों चीज़ें गर में रखी जा सकती हैं समझ लीजिए आपने एक दो दिन किया और आपका उक्सिन लिवल नहीं बढ़ रहा है तो आप किसी डाइग्नोस्टिक सेंटर में जाके CT स्कैन करा लीजिए यह CT स्कैन में माइल्ड कोविड आता है तो यह सब चीज़ें कंटीउन रखी ज़्यादा परिशान मत होई है बट यदि चेंजें सीवियर हैं तो चब तक हॉस्टिल का बैट का पता लगाते रही है फिर तो आपको एडमिट होना पड़ेगा और यह तो मॉडरेट है तो आती है बीस मिलीगाम वो रेमसिडिवर से भी ज़्यादा एफेक्टिव है और बीस मिलीगाम की टेबलेट आप डेली ले सकते हैं समझ लीजे आपने यह सब कर लिया आपने ऑक्सियन भी ले लिया आपके डॉक्टर आपको बोलेगा भई आपको बीमारी ठीक नहीं हो रह जाएगा तब यही दवा जो मुझसे दी जा रही है इस्ट्रोइड वो आपको आई वी दी जाएगी और साथ में एक और इंजिक्शन रेमसिलिवर इसको बोलते हैं हमकी एद आपको हॉस्पिल बैड ना मिले तो होम हॉस्पिलाइशन तो इस ज्यादा चिंता मत करिए पला हॉस्पिल आपको आपको